आप लोग लाएन ओर्डर की बात कर रहे हैं मगर महाँ पर कोई भी बॉर्डर पर आप लोग रुखा नहीं रहे हैं इसलिए हम गवरक्षकों को आगे आकर गवरक्षय करना पड़ रहा है तो मैं ये पूछना चा रहा हूँ ये गाड़ी चड़ाने का ओडर किसने दिया असदू दिन OEC दो दिन पहले एक लेटर देके बोला कि गायों का गाड़ियां रोका जा रहा है हम गवरक्षक है गाड़ियां रोकेंगे असदू दिन OEC आज ये दुरगटना होई आज हमारा गोबक्त अंदर जान से लड़ रहा है अगर एक भी गोबक्त भक्त की जान जाएंगी ना बेगम बजार छत्री पे उल्टा लटका के देखू तेरी तारी निकलने लगा देंगे गोबक्तों को क्या मामूली समझ रहा है हम का अब आप देखेंगे या बखरी दाने वादी है अचानक हजराबाद की जो रोड़े हैं महाँ पर गौरक्षक पैदा हो जाते अरे जो करो साल के ग्यारा महिने तुम्हार को याद नी आई अम्मा की महबबत याद नी आई तुमको अब क्यूंके बखरी दारी फौरण हो जागए कल मीर पेट पूर दोस्तों मैं फाहद मुखसी अभी कुछ दिर पहले में एक लाइव आया था जिसके बंद करने के बाद दो चार मिनिट के बाद मुझे किसी निफ कॉल करके बताया है कि भई वो लाइव नजर नहीं आ रहा है उसके अंदर कुछ कुछ क्रूशिल बात आपने बताई थी जो कि बहुत अच्छी थी लेकिन वो नहीं आ रहा है तो इस वजह से मैं दुबारा से लाइव आ रहा हूँ बहराल एनिवेज मैं कहना यह चारा था कि एक बीजेपी का दो टेके का लीडर अभी अभी जिसका मैं बयान देखता हूँ जिसके अंदर वो कहता है कि भई हम गावरक्षा करने के लिए कुछ ट्रक को रोकने की कोशिश करें तो एक ट्रक के सामने शायद उनका गवरक्षक आ गया जिसकी वज़ी से वो दवाखा ना पहुंच गया और वो कहता है कि भई अगर उसको कुछ होता है तो वो पिर वो बहराल एक कम्यूनल बाते करता है और यानि ये लोग साल भर तो कुछ काम करते नहीं है लेकिन एन ईद के मौके पे खास करके बकरा ईद के मौके पे आ जाते हैं गरीबों के पेट पे लात मारने के लिए और उसके साथ साथ वो जो है ना एक बहुत बड़ी बात कर देता है वो अगर डायरेक्ट असद अदिनवेसी को कुछ कहता तो शायद मैं उसके ओपर रियाक्शन ना देता लेकिन उसने कहा कि असद अदिनवेसी की दाड़ी काटेगा वो उल्ठा लटका के तो अगर तेर में है दम तो वाकए मैं असद अदिनवेसी को हाथ भी लगा के बता ले भाई आसा दुदिन वेसी तो छोड़ दे उनके चेले चपाटे जो साथ पे फिरते नहीं उसको हाथ लगा के बता ले उसके बाद मैं तरको मान लेता हूँ कि भाई वाकए में तेर में दम है ये बड़ी बड़ी बाते हैं करने से नहीं होता लेकिन मैं तरको एक छोटी सी बात समझाना चाहता हूँ कि बकरा एद होती क्या है बकरा एद दुनिया की सबसे बड़ी वो एद है जिसके अंदर ना के सिर्फ गरीब बलके अमीर यानि ना के सिर्फ अमीर बलके गरीब भी जो है ये तिहार को मनाते है बहुत ही खुबसुत तरीखे से जैसे के ये दुनिया की एकोनॉमी के अंदर इतना बड़ा सपोर्ट है ये एद कि जो कैटल ट्रेडिंग होती ना ये अकसर गाओं के अंदर वो गरीब लोग करते हैं जो साल भर जानवरों को पालते हैं और उनको जो है ना उनको चारा खिलाते हैं बारहल उनको बड़ा करते हैं इसी इंतजार में कि जब बकरा इद आएगी तो हम ये जानवर बेचेंगे मार्केट में फिर वो बेचने के बाद यानि जानवर बेचने पे भी गरीबों का फादा और जानवर बिकने के बाद भी गरीबों का फादा वो कैसे होता है मैं बताता हूँ और एक बात बतातूँ कि मेज़ॉरिटी हिंदुस्तान के इंदर मेज़ॉरिटी कैटल ट्रेडिंग करने वाले हमारे हिंदू भाई बेहन है हमारे हिंदु भाई लोग जो अपना सारा साल ये जानवरों को पालते हैं इसी इंतिजार में के बकरीद आएगी तो वो पेचेंगे तो अब तू गाउरक्षा के नाम पे ट्रकों को रोक के एक तो बिचारे घरीब ड्रैवर को मारने की बात कर रहा है यानि ड्रैवरों को मारते तोड़ते हो तुम लोग उस वज़े से शायद वो अपनी जान बचाने की चक्कर में जो है ना तेरा जो भी भराल साती था उसको उसने टक्कर मार दिया और वो ड्वा उसकर पहुअने पॉच गया तो आते क्यों हो कुतेबळीों की तरहा ट्रकम के सामने तुम हो यह काम करते हैं क्यों हो भाई तु क्या स्टेट गर्मर्मेंट का उपलोई है सिंट्रल कवर्मेंट का उपलोई है – तुह है कउन भाई पुलीस है, खानून है, कोट है, कोट के जरीए से अप्रोच हो, पुलीस को क्या नहीं मालूम है, किसको परमिशन दिया हुआ है, किसको नहीं दिया हुआ है, किसको रोकना है, किसको नहीं रोकना है, अगर कोई इलीगल तरीखे से एंट्री लेता है, जाओ पुलीस में कम्प जिसके बारे में गुवर्मन्ट सोचती भी नहीं वी लोगों फाइदा है इस बकराईद के महाँँ पे, वह बेशान प tipo के लोगों को यह रिधा होता है इस बकराईद 파ोके पे एक को इसे वह पैसा मिलता है तैमिल के साल भर का ओर था चो NAK पाई की वहाँ, और दूसरा और उसको जुबा करके जब डिस्ट्रिब्यूट किया जाता है तो उसमें भी गरीबों का फैदा तो ये गरीबों के लिए एक बहुत ही एहम एद का मौखा होता है और तुम जैसे जंगली लोग जो जानते नहीं हो कि भाई ये एद क्यों है क्या है उल्ठे सीधे हरकते करने साल भर तो कोई काम करते नहीं हो लेकिन एन बकराईद के मौखे पर पहुंच जाते हो अपना कम्यूनल चेहरा दिखाने के लिए माहूल को गंदा और खराब करने के लिए और पोलीस को चाहिएगा कि इन जैसे बदमाशों के पर सख्ट से सख्ट अक्शन लिया जाए कि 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 बुनियाग पर किस यानि किस रीजन से यह लोग पहुच जाते हैं वागर पर ट्रक्स को रोकने के लिए क्या पॉलीस में तर्हा दम नहीं है इन को डंडे मारके भागाने कि लिए पॉलीस को चाहिएगा कि इन जैसे बदमाशों को डंडे मारके भागाया जाए ऐत्रनी धरा向के होते तो तुमको पता होता कि भईıl निजिंस की सरी रेस्पेकT कैसे करनी चाहिए भी हम अपने जो है न हम .... जुबास के सेंटिमेंटा को हट नहीं होना चाहिए करके इसलिए हम गजाओ माता को जुड़ा ही करना चोड़ दियें, रिकिन गजाओ बॉमता को जुड़ा करना हिए, तो हम ज्यादा रिस्पेक्ट करते हम हिंदु धर्म के नखिस, तुम क्योंकि हमारा खुद इसलाम हमें सिखाता है कि दूसरे धर्मों की रेस्पेक्ट करना चाहिए और इस तरह के बदमाशी हरकते करना छोड़ो भाईचारे से रहना सीखो थैंक्यू वेरी मच्छ अगर आप मोबाल फोन्स खरीदने की सोच रहे हैं तो चले आएए सेल वर्ल की शोरूम में यहां पर सारे ब्रांड़ेड मोबाल CDMA4 एर अडिशनल अक्सेसरी तस्पियाब मोबाल फोन्स की दुनिया में भरोसे मन नाम सेल वर्ल सेल वर्ल ते मोस्ट ट्रस्टेड नेम इन मोबाल फोन सिंस 1999 एफ यो सावे सेल वर्ल